Hello friends, how are you all? I hope you all are fine. Welcome to YouTube channel English Literature और Literary Recipe. आज की इस वीडियो के अंदर हम जो टॉपिक कवर करने जा रहे हैं that is Rajinder Singh Bedi. हम लोगों ने इनका इंट्रोडक्शन, इनके मेजर वर्क्स, इनके स्टाइल एंड थीम्स के बारे में बात करनी है इस लेक्चर के अंदर। Rajinder Singh Bedi जो है ये पाकिस्तानी लिटरेचर के अंदर एक बहुत बड़ा नाम है। ये पंजाब में पैदा हुए थे पाकिस्तान के अंदर, और जब पार्टीशन का टाइम पीरियड था ये इंडिया में मूव कर गए थे। इन्होंने Urdu एजुकेशन गेन की, Urdu के ऊपर इनको काफ़ी ग्रिप थी और इनका जो अर्ली कैरियर था वो पोस्टल क्लर्क के तौर पे स्टार्ट हुआ था। लेटर ऑन इन्होंने ऑल इंडिया रेडियो में जॉब ले ली थी। इनको जो वहाँ पे जॉब मिली तो वहाँ से इन्होंने अपना राइटिंग कैरियर स्टार्ट किया था। इन्होंने जो बॉलीवुड मूवीज़ थी उनके लिए स्क्रिप्ट राइटिंग शुरू की, उसके बाद डायरेक्टिंग की तरफ चले गए थे। इन्होंने प्लेज भी लिखे, इन्होंने पेन डायलॉग्स भी लिखे, इन्होंने स्टोरीज़ भी लिखी फिल्म्स के लिए। और इनका जो सेंटर ऑफ डिस्कशन है, मतलब जो इनकी राइटिंग बेस करती है किस चीज़ के ऊपर करती है, ज़्यादातर पार्टीशन के टॉपिक के ऊपर, कि जब 1947 में पार्टीशन हुई तो उस टाइम पीरियड पे जो विमेन थी उनके साथ क्या ट्रीटमेंट किया गया, उनको रेप किया गया, उनको अबडक्ट किया गया, उनको एक्सप्लॉइट किया गया, सब्जुगेट किया गया। ये सारे के सारे थीम जो हम लोगों को इनकी राइटिंग में नज़र आने वाले हैं। तो एनी how अब जो हमारा राइटर का इंट्रोडक्शन है वो शुरू करते हैं, इनके लाइफ के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। तो बेसिकली इनकी बर्थ होती है 1915 में और डेथ डेट है इनकी 1984। ये एक इंडियन Urdu writer भी थे प्रोग्रेसिव राइटर्स मूवमेंट के। जो प्रोग्रेसिव राइटर्स मूवमेंट थे ना, बेसिकली ये anti imperialistic and left oriented थे। इन्होंने अपनी राइटिंग के थ्रू लोगों को इंस्पायर करने की कोशिश की, उनको बताया कि इक्वालिटी क्या है, जितने भी ह्यूमन बीइंग है सबके सब इक्वल होते हैं, ठीक है। ये मैसेज देने की कोशिश की थी प्रोग्रेसिव राइटर्स ने अपनी राइटिंग के थ्रू, और ये मूवमेंट स्टार्ट हुई थी सब कॉन्टिनेंट के अंदर। एनी how ये प्ले राइट भी थे और मैंने आपको बताया था कि इन्होंने Hindi सिनेमा में एज अ फिल्म डायरेक्टर के तौर पे भी काम किया, स्क्रीन राइटर के तौर पे भी काम किया एंड डायलॉग राइटर के तौर पे भी काम किया है। और ये जो फोर पिलर्स है ना मॉडर्न Urdu फिक्शन के, उनमें से एक काउंट होते हैं। He is one of the four pillars of the modern English modern Urdu fiction. अब ये फोर पिलर्स कौन कौन से हैं? पिलर बेसिकली एक जो घर होता है ना, उसकी बुनियाद पिलर के ऊपर होती है, ठीक है, फोर पिलर्स पे। अब ये जो फोर पिलर्स है ना बेसिकली ये क्या है, इनके ऊपर पूरा Urdu का जो मॉडर्न फिक्शन है वो स्टैंड कर रहा है। और ये कौन कौन है, इनके अंदर जो हमारे पास प्रोमिनेंट नेम आते हैं ना, मैं, मैं आपको बताती हूँ, उनमें प्रोमिनेंट नेम है हमारे पास इस्मत चुगताई का।
देन है सादत हसन मंटू का, फिर कृष्ण चंद्र जी का एंड उसके बाद Rajinder Singh Bedi का। ये चार हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर पूछा जाता है कि जो उर्दू के फोर पिलर्स हैं उनके नेम्स क्या हैं, तो उनके नेम्स ये हैं। इसमें चुगताई, हमने इनको भी पढ़ना है, सादत हसन मंटू हमने इनको भी डिस्कस करना है, कृष्ण चंद्र ये हमारे सिलेबस में इंक्लूड नहीं है, एंड Rajinder Singh Bedi हमने इनको डिस्कस करना है, इनका हम लाजवंती पढ़ेंगे। इसमें चुगताई का हम लोग रूट्स पढ़ेंगे एंड मंटू का हम लोग न्यू कॉन्स्टिट्यूशन और टोबा टेक सिंह पढ़ने वाले हैं, जो हम लोग ऑलरेडी डिस्कस भी कर चुके हुए हैं। आपको लिंक चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में आपको, सॉरी, आपको कमेंट मुझसे कर दीजिएगा, मैं आपको कमेंट में लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। एनी how Rajinder Singh Bedi जो है ये हीरा सिंह के बेटे थे। हीरा सिंह पोस्ट मास्टर थे सदर बाज़ार पोस्ट के अंदर, जो पोस्ट ऑफिस के अंदर, जो कि लाहौर में था। ठीक है, अब इन्होंने अपनी अर्ली एजुकेशन जो थी वो लाहौर कैंटोनमेंट से रिसीव की थी। इन्होंने अपनी फोर्थ क्लास पास की लाहौर कैंटोनमेंट से। इसके बाद ये S B B S Khalsa school में चले गए, जहाँ से इन्होंने अपना मैट्रिकुलेशन कंप्लीट किया था फर्स्ट डिवीजन के साथ इन 1931। और अपनी मैट्रिकुलेशन के बाद ये डी ए वी कॉलेज में चले गए थे, जो कि अगेन लाहौर में ही था, जहाँ से ये अपनी इंटरमीडिएट की क्लास तक पहुँचे थे। अब जिस टाइम पे अपनी इंटरमीडिएट में थे उस टाइम पे इनकी मदर को टीबी हो गया। टीबी की पेशेंट होने की बेस पे इनकी मदर की डेथ हो गई। जब मदर की डेथ हुई तो फादर ने अपनी जॉब से रिज़ाइन कर दिया था और ये 1933 का टाइम पीरियड था। जब फादर ने अपनी जॉब से रिज़ाइन किया उस टाइम पे इनके जो फाइनेंशियल कंडीशन थी वो इतनी अच्छी कोई नहीं थी, तो उस टाइम पे बेदी ने अपनी कॉलेज को छोड़ दिया था एंड उन्होंने पोस्ट ऑफिस को ज्वाइन कर लिया था। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इन्होंने as a post office clerk के तौर पे भी काम किया हुआ है। और तब इनकी सैलरी 46 पर मंथ थी और 46 रुपीस उस टाइम पे बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल होते थे। अब तो पचास रुपए की भी हाफ लीटर स्प्राइट नहीं आती। एनी हाउ 1934 के अंदर इन्होंने शादी की, तब इनकी एज 19 ईयर्स थी। और जिस टाइम पे ये खालसा कॉलेज में थे इन्होंने अपनी राइटिंग उसी टाइम से ही शुरू कर दी थी। राइटिंग करियर नहीं स्टार्ट किया था, अपना करियर उन्होंने बाद में शुरू किया था, लेकिन राइटिंग उस टाइम पे ही शुरू कर दी थी। और मैंने आपको बताया था पहले भी जब लेक्चर शुरू किया कि ये इन्होंने पोस्ट ऑफिस क्लर्क के तौर पे काम किया, लेटर बाद में इनको जो था ऑल इंडिया रेडियो में जॉब मिल गई थी। जब इनको ऑल इंडिया रेडियो में जॉब मिली थी तो उस ड्यूरेशन में इन्होंने रेडियो के लिए भी लिखा था। और इनकी पर्सनल लाइफ की बात की जाए तो बहुत ज़्यादा बिटर गुजरी थी, बहुत ज़्यादा हार्श गुजरी थी। इनकी जो मैरिज लाइफ थी वो भी इतनी अच्छी नहीं गुजरी थी। इनका बेटा नरेंद्र सिंह बेदी बहुत छोटी ही छोटी सी एज में उसकी डेथ हो गई थी, मतलब यंग थे वो वो एक प्रोड्यूसर भी थे और डायरेक्टर भी थे फिल्म इंडस्ट्री के अंदर। इनकी वाइफ जो थी उस मतलब बेटे की डेथ के थोड़ी देर बाद इनकी वाइफ की भी डेथ हो गई थी।
फिर बेदी जो थे, उनके जो फाइनल डेज़ थे, उनको हार्ट डिजीज़ हो गई, वो बड़ा हेल्पलेस फील करते थे और उस हार्ट एक की बेस पे उन्होंने एटीन नाइनटीन एटी टू में उनको एक हार्ट स्ट्रोक हुआ। उस हार्ट स्ट्रोक की बेस पे सॉरी उनको स्ट्रोक हुआ, उस स्ट्रोक की बेस पे जब उनको डॉक्टर के पास लेके जाया गया तो पता लगा इनको कैंसर है एंड जो इनकी लाइफ है वो ज़्यादा टाइम तक नहीं चली। फाइनली 1984 में इनकी डेथ हो गई थी। तो इन शॉर्ट इनको थ्रू एंड थ्रू अपनी लाइफ के अंदर, अगर हम राइटर की बायोग्राफी की जो बात कर रहे हैं, लाइफ के अंदर बहुत ज़्यादा सफरिंग्स फेस करना पड़ी थी इनको। जो ये एलिमेंट्स थी, लॉन्ग स्टैंडिंग एलिमेंट्स थी, उन्होंने इनको एक काइंड ऑफ पेशेंट बना के रख दिया हुआ था, जिस बेस पे इनकी 1984 में डेथ हुई। एंड थ्रू एंड थ्रू जो पार्टीशन का ट्रॉमा था इन, क्योंकि जब पार्टीशन हुई, मैंने बताया पाकिस्तान में थे, तो पार्टीशन के बाद ये मूव कर गए इंडिया के अंदर, तो वो भी ट्रॉमा इन्होंने फेस किया। मतलब इनकी जो पर्सनल लाइफ है वो फुल ऑफ क्योस है और वही क्योस हम लोगों को इनकी राइटिंग में भी नज़र आता है। इन्होंने पार्टीशन के टाइम पे देखा कि वुमेन को किस तरह से एक्सप्लॉइट किया गया, कि वहाँ पे जो लोग थे, ऐसा सिस्टम था कि जब किसी औरत को अगवा यानी कि अबडक्ट कर लिया जाता था, तो अबडक्ट करने के बाद एक टीम बनाई जाती थी जिनको कुछ वीमेन मिलती थी। जब उन वीमेन को रेस्क्यू किया जाता था तो उन वीमेन को उनकी फैमिली तक जब लाया जाता था तो फैमिली के कुछ लोग इस बात पे, क्योंकि अब औरत जो है वो तो अबडक्ट हो गई, ऑब्वियसली बात है रेप भी हुआ होगा, तो इसी बात पे अक्सर घर वालों के जो लोग थे ना, वो अपनी बेटी को ही कबूल करने से इनकार कर देते थे, रिफ्यूज़ कर देते थे, एक्सेप्ट नहीं करते थे। तो फीमेल को मार्जिनलाइज, एक्सप्लोइट किया जा रहा था। ठीक है, कुछ करते थे तो कुछ लान तान भी करते थे और कुछ कहते थे कि तुम शर्म से मर क्यों नहीं जाती, मतलब थ्रू एंड थ्रू विमेन उनकी विक्टिम बनी हुई थी, जिस चीज़ को इन्होंने अपने वर्क्स के अंदर हाईलाइट किया हुआ है। तो ये है जी लाइफ, जो हमारे पर्सनल जो राइटर थे उनकी पर्सनल लाइफ भी हो गई, उनका राइटिंग करियर भी हो गया। अब इनके जो इम्पोर्टेंट वर्क्स हैं उन वर्क्स के अंदर पहले तो मैं बता दूं कि कौन सा कलेक्शन पहले पब्लिश हुआ था, दानो दानो दाम द कैच, ठीक है, ये इनका फर्स्ट कलेक्शन था शॉर्ट स्टोरीज का। और सेकंड कलेक्शन इनका था ग्रहण द इक्लिप्स, ठीक है। और इनके जो इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं वो स्क्रीन पे आप देख सकते हैं कि ये इनके इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं। मैं सबके नेम नहीं लूँगी, एक लंबी लिस्ट है, इनमें स्टोरी भी इंक्लूड है, इनमें जिनके जिनको इन्होंने डायरेक्ट किया वो भी इंक्लूड है, जिनके उन्होंने डायलॉग्स लिखे वो भी इंक्लूड हैं, जिनके स्क्रीन राइटर थे वो सब वर्क्स भी इनके अंदर इंक्लूड हैं ओवरऑल। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं और ये सब इम्पोर्टेंट हैं। तो एनी हाउ ये इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं और इनके इंपॉर्टेंट थीम्स जो हैं राइटिंग के वो है the effects of trauma in the aftermath of partition of the subcontinent into the India and sorry into India and Pakistan, फिर कल्चरल डाइवर्सिटी, फेमिनिज्म, जितने भी लाइफ के कॉमन थीम है, subtle reflection of human personality, इन्होंने ह्यूमन क्रुएल्टी को दिखाया है, फिर दिखाया man appears in true form and ये कि जितने भी मैन हैं वो ट्रू फॉर्म में अपेयर होते हैं, किस तरह वो वुमेन को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, मार्जिनलाइज कर रहे हैं, सारा कुछ दिखाया इन्होंने अपनी राइटिंग के अंदर। जो सोसाइटी है इन्होंने एज अ होल उसको एक्सपोज किया कि क्रूअल सोसाइटी है, सोसाइटी किस तरह से एक्सप्लॉइट करती है और एक इंडिविजुअल किस तरह से एक्सप्लॉइट करता है दूसरे इंडिविजुअल को। ये थीम्स थे। इनका जो राइटिंग स्टाइल था उसके अंदर हम देखते हैं कि ये different kind of figure of speech को यूज़ करते हैं, मेटाफर, मैथोलॉजिकल कॉन्सेप्ट्स, ये इनके अंदर फंडामेंटली इंपॉर्टेंस रखते हैं। ये स्ट्रेंज स्पिरिचुअल एटमॉस्फेयर क्रिएट करते हैं अपनी राइटिंग के अंदर। इनकी इमेजिन इनकी राइटिंग के अंदर इमेजिनेशन हम लोग को नजर आती है, फ्रॉम रियलिटी टू अनरियलिटी जाते हैं ये लोग। सॉरी, ये राइटर अपनी जो राइटिंग लिख रहे हैं ना ये, उसमें ये रियलिटी से अनरियलिटी की तरफ शिफ्ट कर देते हैं स्टोरी को। स्पेशलाइजेशन से जनरलाइजेशन की तरफ चले जाते हैं, रियलिज्म से मिस्टिसिज्म की तरफ चले जाते हैं। इमेजिनेशन का बहुत यूज़ करते हैं, यानी कि ये हमारे ओवरऑल हम कह सकते हैं कि इमेजिनेटिव राइटर हैं। क्लियर? तो thank you for watching this video. Video पसंद आई वीडियो को लाइक भी करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Stay tuned with us, take care.